तो दोस्तो एक बहुती दुखत गटना हो चुके है बैड निउस है और दोस्तो स्नेक हैंडलिंग के बारे में विक्रम मलोड जी बहुती पॉपिलर थे यूटूबर, इस्टाग्राम, फेस्बूक उनके कई सारे वीडियो आपने देखे भी होंगे स्नेक हैंडलर के नाम से काफी ज़्यादा पॉपिलर थे लोग प्रिये थे लेकिन दोस्तो वो खुद अपने वीडियो में कहते थी कि यह जो तरीका है लोगों को देखने में पसंद आता है लेकिन यह तरीका गलत है और दोस्तो मेरी टीम और मैं भी स्नेक हैंडलिंग का समर लास्ट टाइम हो 20-25 दिन पहले एहमत नगर में थे उनसे हमारी मुलाकात हो चुकी उनको मैंने परस्नली फोन पर भी पहले बोला था और मिलने के बाद भी बोला कि उत्रम जी आप इस तरह से हैंडल ना करो क्यूंकि आज कल के युवा लोग जो युवा लोग है इस तरह स्नेक हैंडलिंग करनी की कूशिश करते हैं और जिसके कारण स्नेक बाइट लोगों को होता है लेकिन दोस्तों उन्होंने मुझे जवाब दिया जो वीडियो के जरियो हर वक्त देते हैं कि मैं स्टीक से टॉम से स्नेक को हैंडल नहीं कर पाता मुझे बच्वन से यही आद लेकिन दोस्तों उन्होंने खुद कहा था कि एक ना एक दिन मेरी मौत इसी में है और हो सकती है ऐसा एक वीडियो में उन्होंने कहा था और ऐसा ही हुआ जब वो नासिक आये पहले वो तो महाराश्टर टूर के लिए आये थे 20-25 दिन पहले उनके पापाजी भी साथ थे औ और वो महाराश्टर घुमे अलेगलग जिला में वो स्नेक रेस्कियोर से मिले और नासिक गए नासिक जाते हैं उनकी गाड़ी वहापर खराब हो चुकी जो फूरलर जीप के नाम से है वहापर वो खराब हो गई और वहापर उन्हें ने वो गाड़ी छोड़ दी और दूस से लगये फिर अपनी घाड़ी लेने को तकल लासिक को वापिस आए अपनी घाड़ी जो बंध गिर चुकी थी वह लेने के लिए और वहापर कुछ शनेक रेस्कियूर से पहले भी मिल चुक थे उनी के पास हो गए अर उनको call आया, rescue के लिए, कही से भी नासिक से call आया जो प्रॉपर स्थानिक जग़ों पर rescue रे, snake rescue रे, उनको call आया उनके साथ और rescue के लिए गए और उनने kobra को, उस kobra snake को handle किया और उनकी भापर, उनको कobra snake ताट लिया तो उन्होंने बुला कि मुझे कुछ नहीं होगा लेकिन बहुती ज्यादा देरी होने के करण रस्पिड़ में बहुती ज्यादा देर की उन्होंने खुद ने और ऐसा मुझे वहां से पता चला है जो स्नेक गोशित कर दिया और दोस्तों काफी दुखत गटना है ऐसा नहीं होना चाहिए था अपने महाराष्ट में ऐसा नहीं होना चाहिए था उनका तरीका बहुती गलत था उनका खुद कहते थे कि मेरा स्नेक हैंलिंग का तरीका बहुती गलत है कोई कॉपी ना करे लेकिन हम भी इस परना एक ना एक दिन आपको यह जान लेवा होगा और दोस्तों वैसे तो विकरम मालोड जी काफी पॉपिलर है आपको पता ही चला होगा आपने वीडियो देखे भी होंगे चाहे वो किसी तरह सनेक हैंडलिंग करते हो लेकिन दोस्तों मैं एक दिल से बात बोलता हूँ वो दिल का बहुत ही अच्छा इंसान था बहुत ही अच्छा इंसान था उनके साथ अगर पाच मिनिट अगर किसी ने बात किया तो उनका बन जाता था दोस्त इतने वो अच्छे है बात करने में और उनका सोभा भी बहुत अच्छा था लेकिन बस गलत यह था कि उनका हैंडलिंग का तरीका जो की भोती वो खुद बता देखी गलत है हमने भी कई बार उनको बताया कि ऐसा ना करें हैंडलिंग दोस्तों बहुती दुखत गटना है कल यह गटना हो चुकी नासिक में अभी मैं एहमद नगर में हूँ यहां से अभी नासिक निकला हूँ हमारी टीम के साथ हमारे साथ आज संतोस करपे हमारे टीम के मेंबर सभी मेंबर यहाँ पर है अतुल पाकरे नवाशेक, शिराद सयद, निलेच साडवे, रुशियच जादव और दोस्तों हमा जो गटना हो चुकी है, जी ओ, विकरम मालट जो को बाइट हुआ और उनकी डेट हो गई है, सही है या गलत है, या नियूज वाले ऐसे दिखा रहे हैं, इसके बारे में मुझे भूछ सारे कॉल आ रहे, सुबह से लगबग, हजार से भी ज्यादा मुझे कॉल आ है, अटें टीवी के दोरा पता चला, और कुछ रेस्क्योर ने थोड़ा बहुत जानकरी दिया, और इसलिए मैं सही जानकरी लेनी के लिए, यहाँ से एहमद नगर से नासिक निकला हूँ, और नासिक जाने के बाद च्छानवीन करूँगा, वापर क्या हुआ था, और किस तरह उनको बाइट हुआ, और उनकी डेट किस कारण हो चुकी, हॉस्पिटल लेट जाने के कारण हो चुकी, या वीरो हॉस्पिटल भी हो गए नहीं, अभी वो आपको पता चलेगा दोस्तों, अगले वीडियो में, हभी हम वापर पोचने वाले लगबग या से 170 किलोमेटर की दूरी पर है, हमें जाने के लिए 4-5 घंटे तो लगने वाले हैं, दोस्तों अगला अपडेट देखते रहिए, और बस हमारे टीम के दोरा, वाइड लाइफ रेस्क्यू सोसाइटी एहमत नगर के दोरा, विकरम मालोड जी को भावपूर्न श्रद्दा अंजली देते हैं,